Paper leak वाले, यहाँ संगम की पवित्र धरती में ये आपके साथ जो हो रहा है, आरओ एआरओ एग्जाम के साथ जो हो रहा है, आपके जो Paper leak हो रहे हैं, ये अन्याय है, आपके खिलाफ अन्याय है और ये अन्याय आपके प्रधानमंत्री करवा रहे हैं। इस बात को मत भूलिए।
जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। ये दर्द है, दुख है, पीड़ा है, गम है, ये बेबसी की इंतहा है। दोस्तों, आप स्क्रीन पर जो देख रहे हैं वह सिर्फ JSSC की शव यात्रा नहीं है, यह तो लाखों झारखंडी युवाओं के सपनों की अर्थी है, लाखों छात्रों के अरमानों का जनाजा है जिनकी JSSC ने हत्या कर दी है। कितनों ही के सपने आखिरी सांस गिन रहे हैं, ये उनका भविष्य है। दोस्तों, विष्णु पुराण के अनुसार पिंडदान करने से पितरों को मुक्ति मिलती है, लेकिन ये JSSC की जेई परीक्षा के रिजल्ट का इंतजार कर रहे परीक्षार्थी इस निकम्मी संस्था से मुक्ति चाहते हैं। वे अपने अंतहीन इंतजार से मुक्ति चाहते हैं जो कई सालों से खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। छात्र एक ऐसी संस्था को मृत घोषित करके उसका श्राद्ध कर देना चाहते हैं जिसका होना उसके नहीं होने से ज़्यादा पीड़ा देता है। छात्रों का यह तरीका उनकी तकलीफ बताने का, अपनी बेबसी जाहिर करने का एक जरिया है। और Rahul Gandhi प्रयागराज में जो कर रहे हैं वह विशुद्ध सियासत है, राजनीति है, स्टंट है, नाटक है। अगर नाटक न होता तो Rahul Gandhi को Jharkhand के छात्र भी तो दिखते। वे तो Jharkhand आए थे, 2 फरवरी को ही आए थे। 5 दिन पहले JSSC CGL की परीक्षा रद्द कर दी गई थी, उनके आने के ठीक 5 दिन पहले। और क्यों की गई थी? क्योंकि पर्चा लीक हो गया था। जिस ट्विटर पर Rahul Gandhi एक्टिव हैं, माफ कीजिएगा एक्स पर, उनके प्रवक्ता Paper leak के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे परीक्षार्थियों के वीडियो डाल रहे हैं। राहुल बाबा उनको गाड़ी पर बैठाकर भाषण दे रहे हैं। उसी एक्स पर JSSC JE के परीक्षार्थी रिजल्ट जारी करने के लिए अभियान छेड़े हुए हैं। JSSC अध्यक्ष का इस्तीफा मांग रहे हैं। हालांकि JSSC अध्यक्ष का इस्तीफा हो गया, लेकिन रिजल्ट नहीं आया।
और Rahul Gandhi को Jharkhand में CGL का पर्चा लीक भी दिखाई नहीं दिया। JSSC का रिजल्ट जारी करने की मांग कर रहे परीक्षार्थी भी उनको नहीं दिखे। उनको साइकिल पर कोयला लाद कर ले जाता नौजवान दिखा। वह जीएसटी देता है कि नहीं देता है, इसका पता भी उनको लग गया। लेकिन Jharkhand में CGL का Paper leak हो गया, ये Rahul Gandhi को पता नहीं चला। JSSC JE का परीक्षार्थी नहीं दिखा। PGT, आईटीआई इंस्ट्रक्टर, नगर पालिका सेवा की परीक्षाओं में धांधली की आवाज़ें भी उनके कानों तक नहीं पहुंची। दोस्तों, ये सेलेक्टिव राजनीति है। Jharkhand में Rahul Gandhi की पार्टी सत्ता में है, इसलिए उन्हें Jharkhand का Paper leak नहीं दिखता है, यूपी का दिखता है, क्योंकि वहां भाजपा की सरकार है। इसी तरह भाजपाइयों को किसानों में खालिस्तानी दिखाई देते हैं, दूसरे दलों का भ्रष्टाचार दिखता है। इनके लिए चुनाव जीत लेना मुद्दा है, कुर्सी हासिल कर लेना मुद्दा है। इन्हें युवाओं से, छात्रों से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों, Hemant Soren ने वादा किया था कि उनकी सरकार बनेगी तो पहले साल में 5 लाख युवाओं को Sarkari Naukri देंगे। कितनी नौकरी मिली सब जानते हैं इसको। और जो नौकरियां मिली उन पर भी कई सवाल हैं, सीटें बेचे जाने के, सवाल जवाब रटाए जाने के। जिस युवा ने Hemant Soren पर भरोसा करके उनको वोट दिया था, वह यह सोचकर सो नहीं पा रहा है कि उन्हीं के करीबी दोस्त के मोबाइल पर JSSC परीक्षाओं के 100 से ज़्यादा एडमिट कार्ड मिले। जिस विधानसभा में जनता के लिए कानून बनाए जाते हैं, उनका दुख, उनकी समस्याओं पर चर्चा होती है, उनका समाधान होता है, वहां का एक सीनियर अधिकारी पूरे खानदान के साथ सीटें बेचने में जुटा था। अब किस नेता पर कैसे भरोसा करेगा यहाँ का छात्र, यहाँ का युवा कैसे उस पर उम्मीद लगाएगा? यह बड़ा सवाल है आज। Rahul Gandhi को यूपीपीएससी परीक्षा में, एओ और एआरओ की परीक्षा में Paper leak के लिए प्रधानमंत्री मोदी जिम्मेदार दिखाई देते हैं।
ये आपके साथ जो हो रहा है, आरओ एआरओ एग्जाम के साथ जो हो रहा है, आपके जो Paper leak हो रहे हैं, ये अन्याय है, आपके खिलाफ अन्याय है और ये अन्याय आपके प्रधानमंत्री करवा रहे हैं, इस बात को मत भूलिए।
तो क्या Rahul Gandhi Jharkhand में Paper leak के लिए खुद जिम्मेदारी लेने को तैयार हैं? क्योंकि Jharkhand में तो उनकी पार्टी भी सरकार में है, चार-चार मंत्री हैं उनके, तो इसकी जिम्मेदारी वे किस पर डालेंगे? क्या Hemant Soren पर डालेंगे या खुद अपने ऊपर लेंगे? वैसे Rahul Gandhi को अपनी पार्टी में जो चल रहा है उसका भी शायद ही कुछ पता हो। उनके ही 12 विधायक बगावत पर थे, 5 दिन से 8 विधायक दिल्ली में जमे थे। अपनी ही पार्टी के 4 विधायकों के कामकाज पर उंगली भी उठा रहे हैं, उनको हटाने की मांग कर रहे थे। कह रहे थे कि प्रखंड से लेकर स्टेट तक में पार्टी ने इन मंत्रियों के कामकाज का सर्वे कराया, इनका काम संतोषजनक नहीं था, फिर भी जब सरकार बदली तो इन्हीं को मंत्री बना दिया गया।
दोस्तों, Rahul Gandhi कांग्रेस के आला कमान हैं, तो इन चार मंत्रियों का कामकाज अच्छा नहीं था तो इसके लिए भी क्या वे जिम्मेदारी लेंगे? वे तो जिम्मेदार हैं इसके लिए। दोस्तों, सवाल Rahul Gandhi से इसलिए है क्योंकि उनको यूपी का Paper leak दिखता है लेकिन Jharkhand का नहीं दिखता है। वे न्याय यात्रा लेकर तो निकले हैं लेकिन वे जनता से न्याय मांग रहे हैं। जहां उनको खुद न्याय करना है वहां वे न्याय नहीं कर पा रहे। अगर कर पाते तो उन्हें रांची में आमरण अनशन कर रहे JSSC JE के परीक्षार्थी भी दिखाई देते। आठ साल के इंतजार के बाद जिस CGL की परीक्षा पर्चा लीक होने के चलते परीक्षा होने के पाँच घंटे बाद ही रद्द हो गए, उन परीक्षार्थियों की तकलीफ भी दिखती, उनके आंसू भी दिखते। भाजपा के जो नेता आज इन परीक्षार्थियों की तकलीफ को अपनी सोशल मीडिया पर शेयर करके लाइक्स बटोर रहे हैं। वे सत्ता में थे तो कितनों को नौकरी दी थी। अर्जुन मुंडा सीएम थे, पहली जेपीएससी की परीक्षा में ही कितनी धांधली हुई ये सबको पता है। मुंडा से लेकर Hemant Soren तक जेपीएससी की जितनी भी परीक्षाएं हुई, चाहे वह सिविल सेवा की हो, लेक्चरर की हो, इंजीनियर या डॉक्टर की हो, सब पर धांधली के आरोप लगे। जेपीएससी की 16 परीक्षाओं की जांच सीबीआई कर रहा है। JSSC की जितनी परीक्षाएं हुई हैं उनमें भी शिकायतें आती रही हैं, लेकिन जांच दोस्तों सीबीआई से करा लें या इंटरपोल से, हमारी कानूनी प्रक्रिया ऐसी है कि न्याय मिलते मिलते धांधली से नौकरी पाया हुआ व्यक्ति रिटायर हो जाता है। पहली और दूसरी जेपीएससी की तो नियुक्तियों को ही रद्द कर दिया गया था, लेकिन क्या हुआ? मामला कोर्ट में गया, अपील दर अपील चल रही है और लोग 20 साल से नौकरी कर रहे हैं, प्रमोशन पा रहे हैं। तो किसको अच्छा कहा जाए और किसको बुरा? लेकिन Rahul Gandhi जब यूपी में Paper leak पर मोदी को जिम्मेदार ठहराते हैं और Jharkhand में Paper leak पर चुप लगा जाते हैं, तो उनकी न्याय यात्रा के इरादों पर शक होता है कि कहीं उनका न्याय सिर्फ अपने पक्ष में या अपने मन का न्याय तो नहीं है। ठीक उसी तरह जैसे वे मोहब्बत की दुकान में बैठकर इंडिया टीवी के संवाददाता शिव प्रसाद यादव को सिर्फ इसलिए पिटवा देते हैं क्योंकि उसका मालिक ओबीसी नहीं है।
आप शिव प्रसाद जी हैं, आपके मालिक का क्या नाम है? आपके मालिक का क्या नाम है? क्या नाम है? नाम बताओ, नाम बताओ। ओए मारो मत यार, मारो मत उसको, मारना नहीं है, मारना नहीं है, नाम बताओ उसका।
Rahul Gandhi ऐसा करते समय भूल जाते हैं कि देश का निन्यानवे फीसदी मीडिया धन्ना सेठों के हाथ में है और ये धन्ना सेठ ओबीसी ही हैं, कोई सवर्ण नहीं है। Rahul Gandhi को आज आबादी के मुताबिक हिस्सेदारी याद आ रही है क्योंकि वे सत्ता में नहीं हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस से 1977 तक लगातार 30 साल कांग्रेस सत्ता में थी। 1980 से उन्नीस सौ तक थी, फिर उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक थी और फिर 2004 से 2014 तक कांग्रेस ही सत्ता में थी। Rahul Gandhi बहुत महत्वपूर्ण भूमिका में थे। चौवन साल तक Rahul Gandhi की पार्टी और Rahul Gandhi खुद सत्ता में रहे, लेकिन तब न उनको और न उनकी पार्टी को आबादी में हिस्सेदारी देने की याद आई। मंडल कमीशन को वीपी सिंह ने लागू किया। जब Rahul Gandhi कपड़ों के ऊपर जनेऊ धारण करके खुद को दत्तात्रेय गोत्र का ब्राह्मण घोषित कर रहे थे, तब भी शायद वे ओबीसी की चिंता नहीं कर रहे थे। इसलिए राहुल यूपी के Paper leak पर जो बोल रहे हैं वह उनका राजनीतिक पाखंड है और Jharkhand के Paper leak पर नहीं बोलना उनकी राजनीतिक मजबूरी है। वरना युवा और छात्र तो यूपी में भी निराश हैं और Jharkhand में भी। यूपी में भी छात्र न्याय मांग रहा है और Jharkhand में भी, लेकिन क्या न्याय यात्रा निकाल रहे Rahul Gandhi Jharkhand के छात्रों को न्याय दिला पाएंगे जहां उनकी सरकार है? दोस्तों, नहीं दिला पाएंगे, क्योंकि दूसरों से न्याय की उम्मीद करना आसान होता है, खुद न्याय करना बहुत मुश्किल होता है। दोस्तों, आप इस बारे में क्या सोचते हैं? अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर मुझे बताइएगा। कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी प्रतिक्रिया, अपने राय, अपने विचार ज़रूर लिखिएगा। चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।